वेल्कम टू फोन फिक्स हदराबाद जैसा कि आप देख सकते हैं अभी आज का दिन खतम हो चुका है और सारे स्टूडेंट्स अभी अपने हॉस्टल पे जा रहे हैं और आज के दिन का इनसे हम रिव्यू लिंगे आज का दिन कैसा रहा है लोंग का बताइए अपना नाम बताइए मेरा नाम है निकेश शंकरा बांबल अच्छा अमरती महाराष्ट्य सिव और आज का दिन तो बहुत अच्छा रहा आज बोले तो कैसा है सबसे पहले हमारा सौफ्टर क्लास हो गया सौफ्टर क्लास में तोपिक सार ने कॉलकम का लिया है और ब अच्छी से बताइए और शीव हमने लिखा भी लिये पूरे अच्छा रहा अच्छा रहा आज सबसे में बाद डिसी मशिन सिखाए सबसे बेच्टा लगबक काम डिसी मशिन से अपने काम हो जा रहे हो सर ने एकदम शौटकर तरीके से बताया गुमाया की नहीं बताया जो शौटकर जो ट्रीक है और उसके बाद में हमको दिखाया समसंग के इंसेट डबल डेकर तो बहुत अच्छी लगया लेगिन अच्छा बताया है वह बता दे नहीं किता हीट क्या है हो सब बता दे नहीं है और अपन काम सीखेंगे तो आपन दुकान में जाके भी काम कर सकते और एक बार कशा है पहले हमाए एक पहले में क्या करता ता लेकिन खूल ने पाथा लेकिन आज में ऐसा कर सकता हूँ आज कर सकता हूँ रहे पेश्टिंग आजी वह पता नहीं लेकिन सागर सरके ट्रिक से एकदम बढ़िया और अच्छे से फिटिंग भी हो रही और आभी रिबॉलिंग करने के लोग पहले मैं गहंटार लगता था अभी माँ दो मिन में पांच मिन में रिबॉलिंग करके मैं दाले विदाता हूं अच्छी बाद है उसके लिए और यह बताईये में कूझ कुनसा दिन चल रहा आपका आशका सर मेरा बारा बारा दिन चार रहा हूं बारा दिन में तब तक के मैं 75% काम सीख लिया हूँ अभी थोड़ा 25% और 12 दिन आपके मेरा नाम आतिस सिंग है और मैं मुंबई महारस्ट्रा से हूँ और आज 12 दिन चल रहा है सफ्ट्रे का कॉलकम के उपर किये एट टूजेड और कल तो नहीं रखें ने कुछ सुपह आगे नहीं रखें सब बता है और डवब्टेकर का भी अच्छा गाम हुआ अच्छा है चलो उसके बादकन सगर सार का क्लास हुआ ऐस का इंपोर्टेंट क्लास था वह कैसा बता तक से अच्छा पता है और आज का सपेशल दिन गया है एकदम पताए और एएजी मीं बताए झीड़ां पहले लगता था आको काम और कर सकती है तक है चलिये कहां से मुंबई मारास्टा में मुंबई में कितर से आप जादर से ठीक है ठीक है सिफेंक्जू वेरिमच अब किसी और पतीजिए अपना मॉ dating और किसी से लीन के लिडियो चलिए अपना नाम बताई और कहां से बताई आप मेरा नाम अब्दुलकरीम है है अच्छा आप लोकल के यह माशारला ठीक है चलिए आप बताईए आज का दिन कैसा रहा आपका आज का दिन बहुत बढ़िया था बहुत इंफॉरमेटिव था एक एक सीप्यू निकाला और सीप्यू का रीडिंग भी देखा डीसी सप्लाई पे अच्छा और सुबाह में जो सॉफ्ट्र का क्लास चला आपका वह कैसा रहा सॉफ्ट्र का क्लास बहुत बढ़िया था उसमें एक के बाद एक एक एरर के वी उपर सेलूशन भी दिया सर ने ए सेलूशन भी दिया सब्सक्राइब एक के बाद एक सीप्यू भी देखा उनप्लस का सीप्यू भी देखा और साथ में यह ड्यूल डेकर जो सैमसंगा टॉफ होता है बहुत के लिए वो भी इसी ट्रिक बताया कैसा लगा फ्रिक भी देखिए एक के बाद एक स्टेप बाइस बताया गया कहा कब क्या करना है हीट कितनी चाहिए और एर कितनी चाहिए सब बताया माइक्रो जंपर का भी क्लास था हमारे लिए अच्छी बाद है डीसी रीडिंग जो है अपने फोन के फॉल्ट पकड़ते सेवेंटी से एटी परसेंट अपन डीसी रीडिंग से पकड़ जी ठीक है सारो ट्रिक बता है वो कैसी लगी आप लोग वह भी बढ़िये वह बढ़ि सब्सक्राइब कर सकते हैं अराम से आप से लास्ट सवाल है आपके फोन फिक्स के बारे में आपका क्या रहे हैं तो यहां प्यान के बाद में कुछ सोचना नहीं है इधर फ्रेशर स्टूडेंट के लिए अच्छा टाइम दिया जाता है एक पांच से चार लोग आपके पि अराम से आपको कुछ भी पूछना आपको इंफोर्मेशन मिल या ती कैसा करना है कप करना है इस बता देते हैं आप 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 सकते हैं तूल की कोई जरुरत नहीं है मतलब यहां पर सब कुछ देते हैं आप बस बुक पेन ले लेके आज़ेगी है और एक लास्ट स्टूड आज का बारवा दिन चल रहा है तो कैसा फिलो रासट को बहुत कुछ चिक नहीं मिला अज से कल से सौफ्टर का क्लास शुरू हो चुका है अच्छा का कोई क्लास हो गया है तो फिक सर ने सर पूरे जो यह आते है वो पूरे अच्छे से समझाया और उसको जो सोलिशन है वह पूरा पूरा बता है और आपको पूरा बूप में एंट्री करने भी दिये और आपको डाटा डाटा बैकप भी दे रहे हैं चलिए यह बताइए लंच के बाद आपका जो क्लास था सागर सार का जो इंपोर्डेंट क्लास आप लोगा उसका वेटिंग कर रहे थे तो वह कैसा लगा आपको आए जी सर और बहुत अच्छा लगा सर नियाज डिश्ची मसीन जो कहाई-सका यूज करना है यह वो पूरा अच्छे से समझाया उसकी बाद डबल डेकर करका समझाया है इसी बहुत अच्छी लगी और सिंपल है कोई भी कर सकता है सरीजी कम टाइम में कोई भी कर सकते हैं और आपको साथ साथ में इसके साथ CPU only RAM भी आपको रिबल करना पता है सर तो अब आप कर सकते हो हां स सबी लोग कर सकते हैं सब लोग कर सकते हो ठीक है चलिए अगर आपके उस्मानाबाद से कोई आना चाह रहे हैं तो आप उनको क्या बोलेंगे जी सर जरूर आ सकते हैं यहां पर ऐसा कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है कुछ भी सिंपल इजी ट्रिक है जो सिखाते हैं आप जी और एक बाइज यह बोलना चाह रहां अब उस्मानाबाद के बारे में बोल दिए जी जे ऑफीड बेदों कोई ना चाहा रहें तो उनको क्या बोलिग्य का जी सर कोई भी आ सकता है और ईजी ट्रिक है आप ही सिखने के लिए और सिभ पिल इसके बतिस दिन में सिर्फ ज़ा